Hello friends, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे फेमस bengali dessert mishti doi की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिष्टी दोई बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है 100 ग्राम दही। इस दही को हम एक छन्नी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसे एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि दही में जो ज़्यादा का पानी है वो निकल जाए। अब एक हेवी बॉटम पैन में ऐड करेंगे 200 ग्राम चीनी। गैस की फ्लेम को हाई करके इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक चीनी अच्छी तरह मेल्ट ना हो जाए। देखिए, हम यहाँ पर पानी नहीं ऐड कर रहे, इसलिए हमें इसे लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर अच्छे से मेल्ट कर लेना है। एक से दो मिनट के बाद चीनी जो है वो मेल्ट होने लगी है, लेकिन हमें इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक चीनी जो है वो अच्छी तरह मेल्ट ना हो जाए। यानी कि हमें इसे अच्छी तरह कैरेमलाइज़ करना है और इसका जो कलर है वो थोड़ा ब्राउन होने लगेगा। ये देखिए, यहाँ पर हमारी चीनी जो है वो अच्छे से कैरेमलाइज़ हो चुकी है और हमें इसका कलर और कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही रखनी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन टेबलस्पून दूध। हमने इसमें दो से तीन टेबलस्पून दूध केयरफुली ऐड करना है, क्योंकि जब हम इसमें दूध ऐड करेंगे तो इसमें इस तरह से उबाल आने लगेगा, क्योंकि जो दूध है उसका टेम्परेचर लो है और शुगर का टेम्परेचर हाई होने की वजह से ऐसा होता है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक लीटर फुल क्रीम दूध। देखिए, आप यहाँ पर कोई भी दूध इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फुल क्रीम दूध इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। देखिए, अभी तक इसमें उबाल आया नहीं है, लेकिन जब तक इसमें उबाल ना आ जाए हमें इसे बीच-बीच में इस तरह चेक भी करते रहना है ताकि हमारा जो दूध है वो नीचे ना लगे। एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे या फिर लो कर देंगे। मीडियम या लो फ्लेम पर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये जो दूध है इसका एक चौथाई हिस्सा यानी कि पाव हिस्सा रिड्यूस ना हो जाए। और हर दो से तीन मिनट में हम इसे चेक भी करते रहेंगे। पंद्रह से बीस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाने के बाद इसका एक चौथाई यानी कि पाव हिस्सा रिड्यूस हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर एक बात का ध्यान रहे कि हमें दूध को पूरी तरह ठंडा नहीं करना, ये गुनगुना रहे तब तक ही हमें इसे ठंडा करना है।
तो हमने यहाँ पर जो 100 ग्राम दही ली थी उसको इस तरह से छन्नी में डालकर एक घंटे के लिए रख दिया था ताकि इसका ज़्यादा का पानी अच्छी तरह निकल जाए। अब इस दही को हम एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दही को एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसे लगातार 30 से 35 सेकेंड के लिए अच्छे से फेंट लेंगे और फेंटने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे गुनगुना दूध। 30 से 35 सेकंड तक दही को अच्छी तरह फेंटने के बाद हमने इसमें गुनगुना दूध ऐड कर लिया है। अब दूध को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था कि हम दूध को रूम टेम्परेचर पर ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, सिर्फ गुनगुना होने तक ही हमने इसे ठंडा करना है। यानी कि जब हम दूध से भरे इस बोल को टच करेंगे तो हमें महसूस होगा कि जो दूध है वो गर्म है, लेकिन ज़्यादा गर्म भी नहीं है और ज़्यादा ठंडा भी नहीं है। नॉर्मली जब हम घर पे दही जमाते हैं तो जितना गुनगुना दूध को रखते हैं उतना ही गर्म हमें रखना है। अब हम इस तरह का एक मिट्टी का बर्तन ले लेंगे और दूध और दही का जो हमने मिश्रण तैयार किया है वो इसमें ऐड कर देंगे। ट्रेडिशनली mishti doi जो है वो मिट्टी के बर्तन में ही बनाई जाती है, लेकिन अगर आपके पास मिट्टी का बर्तन अवेलेबल ना हो तो आप इसे घर के किसी भी छोटे स्टील के बर्तन में तैयार कर सकते हैं। और अब हम इसे कवर कर देंगे फॉइल पेपर से। हमने इसे फॉइल पेपर से अच्छी तरह कवर कर लिया है। अब इसे सेट करने के लिए 8 से 10 घंटों के लिए रख देंगे। अगर आप इसे ठंडी के मौसम में बना रहे हैं तो 10 से 12 घंटों के लिए रख दें और इसे किसी टुवाल या फिर गर्म कपड़े से कवर कर दें ताकि इसे अच्छी तरह गर्मी मिले और ये अच्छे से सेट हो जाए। हमने इसे 8 से 10 घंटों के लिए रख दिया था। अब इस पर से फॉइल पेपर हटा लेंगे। तो बनकर तैयार है फेमस bengali dessert mishti doi। Video पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika india ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।